हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? सो ca intermediate मई 2023 में एग्जाम देने वाले सारे एस्पिरेंट्स के लिए जो हमने नई सीरीज लॉन्च करी है, theory hai Zaroori, इसके अंदर हम लोग Costing की जो theory है उसको बड़े ही यूनिक वे में कवर करते हैं, क्योंकि Costing की theory पढ़ना अलग से बड़ा बोरिंग होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, theory के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं एग्जाम में, आरटीपी में, एमटीपी में, उन सबको चैप्टर वाइज कंपाइल करके पढ़ते हैं। ठीक है, तो चलिए इस लेक्चर के अंदर भी हम उसी चीज़ को कंटिन्यू करने वाले हैं। Let us begin. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि theory जो है मिनिमम 20 मार्क्स की आती है। तो एक क्वेश्चन आता है आपका आखिरी वाला, वो आता ही आता है, किसी और क्वेश्चन में भी theory आ सकती है, तो 20 से ज़्यादा होगा, कम नहीं होगा। सेवियर है, कभी कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन ज़्यादा टफ आ गया वहाँ पर ये theory आपको हेल्प करती है। दूसरी बात, theory वैसे तो कॉन्सेप्ट पर ही बेस्ड होती है, लेकिन डायरेक्टली कॉन्सेप्ट फॉर्म में theory को पढ़ना बड़ा बोरिंग होता है। तो best way to prepare is Q and A format, जो मैंने बोला ना कि पी वाई क्यू के, आर टी पी के, एम टी पी के सारे क्वेश्चन लेके और उसको कर लेंगे। और ये जो theory के नोट्स आप यहाँ पर देखोगे जो मैं यूज़ करूँगा वो आप डाउनलोड कर सकते हो ये वाली वर्चुअल लाइब्रेरी की लिंक से। तो जाइएगा, वहाँ आपको theory नोट्स का फोल्डर मिलेगा, वहाँ जाके आप डाउनलोड कर लेना। Theory जो हमारी कॉस्ट के अंदर आती है उसका भी मैंने वेटेज बना के यहाँ पर रखा हुआ है, तो ये भी मैं हर session में आपको इसलिए दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि भाई कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं। तो चैप्टर 1 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए उसमें ज़्यादा session लगते हैं। फिर बाकी जगह पर हम चैप्टर्स का ग्रुप बनाकर एक एक लेक्चर में करते हैं, इस टाइप से हम लोग कर रहे हैं इस चीज़। तो ये अप्रोच के हिसाब से हम चल रहे हैं। और ऐसा आपने पहली बार देखा होगा कि theory का भी अलग वेटेज चैप्टर वाइज है ना, तो काफ़ी हेल्पफुल रहता है यार ये भी। तो चलिए यार, मैं हूँ रेडी, उम्मीद करता हूँ आप भी रेडी होंगे। Can we start now? Yes sir, चलिए let's begin, शुरू किया जाए। तो अभी तक पी वाई क्यू हो चुका है, अभी तक आपका आरटीपी हो चुका है। So many questions we have already done, और मुझे ऐसा लगता है कि एमटीपी में भी हम लोग जाएंगे तो बहुत सारे रिपीटेटिव क्वेश्चन आएंगे, तो ये session जो है 40 मिनट से ज़्यादा नहीं जाने वाला है। सो मॉक टेस्ट पेपर में जो भी नए सवाल हैं उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, और जो रिपीटेटिव हैं, जो पी वाई क्यू आरटीपी में काउंट हो चुके हैं, वो यहाँ पर हम लोग एक बार फिर से पढ़ लेंगे। That's it. ठीक है sir, no problem, cool, yes, बिल्कुल करवा लो, करवा लो भाई, पूरा एक्सटेंशन करवा लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो डिपेंड करता है ना तैयारी कैसी चल रही है। तैयारी अच्छी नहीं होगी तो तीन-तीन साल भी एक्सटेंड करवाना पड़ता है, और तैयारी अच्छी रहती है तो एक साल में भी पूरा निपट जाता है इंटर, है ना। डिपेंड करता है भाई। तो आप अपनी स्थिति देख लीजिए और उस हिसाब से जितने एक्सटेंशन करवाने उतने एक्सटेंशन करवा लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए सर, मॉक टेस्ट पेपर के सवाल चैप्टर नंबर 1 से आप लोगों से पूछना चाहूँगा। चलो ये आपकी बारी है। शुगर मैन्युफैक्चरिंग, क्या लगता है आपको कौन सी मेथड ऑफ Costing यूज होनी चाहिए शुगर मैन्युफैक्चरिंग में दोस्त? शुगर मैन्युफैक्चरिंग, शुगर का मैं तुमको प्रोसेस बताता हूँ। शुगर का प्रोसेस क्या रहता है सर? शुगर का प्रोसेस ऐसा रहता है कि जब तक वो शुगर के क्रिस्टल नहीं बन जाते ना, तब तक तो सारी लिक्विड प्रोसेस ही रहती है। शुगर केन का जूस है, एक्सट्रैक्ट किया, उसकी प्रोसेसिंग करी, उसका रिफाइनमेंट किया, उसको वाइट बना के जब वो फाइनली वो लिक्विड में पहुंच गए जो शुगर के फॉर्म में बनना है, फिर जाके उसके क्रिस्टल्स बनाए जाते हैं सुखा के उसको। तो बाकी सारी प्रोसेसिंग जो है वो एकदम केमिकल और पेंट के जैसी है। अब क्योंकि वो केमिकल और पेंट के जैसी है तो शुगर मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भी सर हमारे पास जो है process costing का कॉन्सेप्ट यूज होगा। ठीक है सर, process costing का कॉन्सेप्ट जो है वो यूज होना है। ब्रिज कंस्ट्रक्शन तो मुझे नहीं लगता किसी को भी प्रॉब्लम होगी। जल्दी बताओ भाई, bridge construction, what do you think? Bridge construction sir ये तो एक कॉन्ट्रैक्ट होगा क्योंकि बहुत बड़ा जॉब होगा। रोड कंस्ट्रक्शन, ब्रिज कंस्ट्रक्शन, ये सब में बहुत ज़्यादा समय, बहुत ज़्यादा पैसा लगता है। ठीक है सर, तो ब्रिज कंस्ट्रक्शन आपका हो जाएगा कॉन्ट्रैक्ट। उसके बाद एडवर्टाइजिंग। एडवर्टाइजिंग में क्या होता है भाई, तुम सामने वाले को इस कस्टमाइज काम देते हो कि भाई मेरे को देखो दस जगह पर इतनी होर्डिंग्स लगवानी है, इतने दिनों तक ये वाला डिस्प्ले बोर्ड चमकना चाहिए, ऐसी वो बना दो, ये बना दो, इतने दिन तक पेपर में दे दो। तो एडवर्टाइजिंग के जितने भी काम होते हैं ना, वहाँ जॉब वर्क होता है एक तरीके से। तो यहाँ पर तुम्हारे पास आएगा जॉब Costing. एडवर्टाइजिंग तो एक बार हमारा पहले भी आ चुका दोस्त, एडवर्टाइजिंग के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। आखिरी आया हमारा कार असेंबली। कार असेंबली भी आप लोगों को पता है, यूनिट भी चलता है, बैच भी चलता है, इसलिए इसमें हम लोग लिखते हैं मल्टीपल Costing. मल्टीपल मतलब जहाँ पर एक से ज़्यादा मेथड यूज़ की जा सकती हैं वो कहलाता है मल्टीपल Costing. तो देख लेते हैं answer. Sugar manufacturing process, bridge construction contract, advertising job, car assembly combination of more than one method. ठीक है सर, अब आपको यूनिट्स बतानी है, unit of cost, unit of cost. तो यूनिट ऑफ कॉस्ट बता दो भाई जल्दी से। Electricity supply services, electricity supply sir ये तो हमको बहुत अच्छे से याद है, के डब्ल्यू एच, के डब्ल्यू एच, हम जो यूनिट यूनिट बोलते रहते हैं ना, बिजली की unit, that is K W H. Hospital, hospital में सर हम लोग जब पेशेंट के आ, हम Costing जो निकाला करते थे तो जो आउटपुट की क्वांटिटी थी सर्विस Costing में वो थी पेशेंट डे, पेशेंट डे या per bed day kind of this. तो patient is the most appropriate. Cinema में तो कहीं बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, पर पर्सन पर टिकट होती है, मतलब पर टिकट भी बोल सकते हो। ऑब्वियसली एक टिकट में एक से ज़्यादा बंदे तो आएंगे नहीं, तो पर पर्सन पर टिकट बोलते हो या पर टिकट बोलते हो तो भी चलेगा। होटल्स तो हम लोगों ने सर बहुत क्वेश्चंस किए हैं, तो होटल्स में होता है हमारे पास बेड डेज या रूम डेज। अगर डॉर्मेट्री है तो बेड चलेगा, और अगर रूम वाइज ऑक्यूपेंसी है तो रूम डेज चलेगा। जनरली रूम वाला ही होता है, तो room days is the most appropriate. Lag आ रहा है क्या? अरे नहीं भाई ऐसा मत करो यार, लेग वैग नहीं आना चाहिए, लेग वैग नहीं आना चाहिए यार।
अभी तो कर रहा चल रहा है इंटरनेट। अच्छा झोंका आया था, चलो ठीक है, नो प्रॉब्लम। अभी सही है? अरे जल्दी चेक करके बताओ यार, अभी सही है कि नहीं है? हाँ सही है सर, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देख लो, electricity supply service K W H, hospital में patient per day, room per day, per operation. हाँ ये भी हो सकता है भाई, अगर कोई बंदा सिर्फ ऑपरेशन करवाने आ रहा है तो पर ऑपरेशन के हिसाब से भी पैसे लगते हैं, ठीक है। उसके बाद सिनेमा में पर टिकट, और उसके बाद होटल में पर पर्सन पर डे या पर रूम पर डे, गेस्ट बोल दूं या बेड बोल दूं, एक ही बात है। चलिए सर, ये क्वेश्चन तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। ओ हो हो हो, ओ हो हो हो, ओ हो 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 हो, तो जो भी क्वेश्चन रिपीट होता है तो हम ये वाला गाना गाते हैं। फिक्स्ड कॉस्ट एक सर्टेन टर्नओवर लिमिट तक कोई चेंज नहीं होती, मतलब आउटपुट के लेवल ऊपर नीचे होने से फिक्स्ड कॉस्ट को कोई फर्क नहीं पड़ता। वेरिएबल कॉस्ट जो एक्टिविटी लेवल के ऊपर या नीचे जाने से ऊपर या नीचे होती है। सर आप इसके ड्राइव्स नोट्स ड्राइव पर कब अपलोड कर सकते हैं? बेटा जी पहले तीन लेक्चर के अपलोड हो चुके हैं, थोड़ा चेक तो कर लिया करो, अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। आज वाला भी कर दूंगा। तुम लोग कमेंट बॉक्स में डाल दिया करो या फिर टेलीग्राम की पोस्ट में रिप्लाई कर दिया करो, तो मैं डाल दिया करूंगा, ठीक है। अगर मैं भूल जाता हूँ तो, बाकी मैं डाल देता हूँ भाई, इतना भी बुरा नहीं हूँ मैं, है ना, इतना भी बुरा नहीं हूँ यार, कर देता हूँ, ठीक है। चलो, ओ हो हो हो, ओ हो हो हो, ओ हो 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 हो। सर ये भी तो कितनी बार कर लिया। Cost accounting, management accounting. Cost accounting को सिर्फ क्वांटिटी में फोकस होता है, मैनेजमेंट को क्वालिटी क्वांटिटी दोनों में होता है। ऑब्जेक्टिव सर यहाँ पर होता है प्रोडक्ट की या सर्विस की कॉस्ट निकालना। मैनेजमेंट में हमारा ऑब्जेक्टिव होता है कि मैनेजमेंट को हेल्प कर सकें प्लानिंग और कोऑर्डिनेशन करने में। एरिया यहाँ सिर्फ कॉस्ट असर्टेनमेंट होता है, मैनेजमेंट के अंदर it's a wider in scope, accounting, budgeting, taxation, planning, everything. यहाँ पर हम पास्ट और प्रेजेंट डेटा की बात करते हैं, वहाँ प्रेजेंट और फ्यूचर की बात करते हैं। कब डेवलप हुआ था कॉस्ट अकाउंटिंग? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के टाइम में। लेकिन management accounting is the modern business subject. And rules and regulation की बात करूँ तो कॉस्ट में तो फिर भी कुछ नियम कानून है, लेकिन मैनेजमेंट तो यार पर्सन टू पर्सन सब्जेक्टिव चीज़ है, उसमें कोई रू-, रूल्स रेगुलेशन हो ही नहीं सकते। ये क्वेश्चन में मैं गाना नहीं गाऊंगा, क्यों? क्योंकि हमने डिस्क्रिशनरी जरूर पढ़ा हुआ है, लेकिन स्टैंडर्ड अलग से अभी तक क्वेश्चन में नहीं आया हुआ था। तो चलो इस क्वेश्चन को शांति से आराम से करते हैं। तो हाईलाइटर चालू कर देता हूं मैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आएंगे हमारे पास। स्टैंडर्ड कॉस्ट सेंटर, सबसे पहले दोस्तों एक टॉपिक हमने पढ़ा था जिसका नाम था रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर। रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर अलग अलग टाइप के होते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है कॉस्ट सेंटर, कि कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर जो है बिजनेस की, जिसको उसके कॉस्ट को मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई हो, वो कॉस्ट सेंटर कहलाता है। अब उसमें दो वेराइटीज होती हैं। कुछ कॉस्ट सेंटर ऐसे होते हैं जिनका जो costing का वैल्यू है वो फ्लेक्सिबल होता है, आउटपुट के हिसाब से चेंज होता है। वहाँ पर एक स्टैंडर्ड केजी पर यूनिट फिक्स हो जाता है, अकॉर्डिंगली उसके खर्चे जो है प्लस माइनस या लेबर कॉस्ट या मटेरियल कॉस्ट डिसाइड किए जाते हैं। लेकिन कुछ डिपार्टमेंट या कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर ऐसे होते हैं जो कॉस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल तो हैं, लेकिन उनकी कॉस्ट का जो लिंकेज है ना वो आउटपुट के साथ बिल्कुल भी नहीं है।
तो जहां लिंकेज ऑफ आउटपुट है वो स्टैंडर्ड, जहां नहीं है वो डिस्क्रिशनरी। चलिए अब एक एक वर्ड आराम से पढ़ लेते हैं सर, अच्छे से पढ़ लेते हैं। सुनिए, cost cost centre where output is measurable and input required for the output can be specified. जहां पर आप ये बता सकते हो कि भाई इतना आउटपुट बना है तो इतने केजी मटेरियल लगना चाहिए था, इतने घंटे लेबर के लगने चाहिए थे, तो कितना इनपुट लगना चाहिए ये स्पेसिफाई किया जा सकता है। ठीक है, based on a well established study एक एस्टिमेट ऑफ स्टैंडर्ड यूनिट जो है वो सेट किया जाता है। कुल मिला के स्टैंडर्ड सेट किया जाता है बेस्ड ऑन द एक्सपीरियंस कि भाई पिछले पाँच साल से हम लोग मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हैं तो हमको समझ में आ गया है कि ये प्रोडक्ट बनाने में कितना मटेरियल और कितना लेबर लगता है। ठीक है, the actual cost for input is compared with the standard, फिर कंपैरिजन होता है, कंपैरिजन होता है और उसके बाद अगर कोई भी डेविएशन या वेरियांस आया है, समझते हो ना वेरियांस का मतलब, ठीक है सर, तो उसको हम दो टुकड़े में बांटते हैं कि उसमें से कंट्रोलेबल कितना था, अनकंट्रोलेबल कितना था। अगर कोई वेरियांस अनकंट्रोलेबल रीजन है तो उसमें ज़्यादा चर्चा नहीं होगी, लेकिन कोई चीज़ ऐसी थी जो कंट्रोल की जा सकती थी तो क्यों कंट्रोल नहीं करी आपने, उसको लेकर थोड़ी सी चर्चा होगी, no problem. The manager of the standard cost centre is supposed to comply with the standard values, और अगर कोई एडवर्स कॉस्ट वेरिएंस आएंगे तो हम उसे जिम्मेदार ठहरा सकते हैं। ठीक है सर, तो input output ratio clearly identified होता है तुम्हारा in case of standard cost centre. तो ये था हमारा स्टैंडर्ड कॉस्ट सेंटर। एप्पी वाला एग्जाम्पल बिल्कुल सही था भाई, एप्पी बननी है तो इतना केजी एप्पल लगना चाहिए, इतनी दूसरी चीज़ें लगनी चाहिए, इतना शुगर लगना चाहिए, इतना लेबर लगना चाहिए, लाइक दैट। अब डिस्क्रिशनरी तो आपने मेरे साथ पढ़ा ही है। डिस्क्रिशनरी के दो एग्जाम्पल अच्छे से याद रख लो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट और एडवर्टाइजमेंट। रिसर्च एंड डेवलपमेंट और एडवर्टाइजमेंट। तो सर कुछ ऐसे कॉस्ट सेंटर होते हैं जहां पर कोई इनपुट आउटपुट रिलेशन नहीं होता, वहां पर ना हम एक बजट अलोकेट करते हैं। हमने बजट अलोकेट कर दिया कि इस बार हम लोग पाँच लाख रुपए से ज़्यादा की रिसर्च नहीं करेंगे, तो रिसर्च के खर्चे पाँच लाख के अंदर रहने चाहिए, वो अपने आप उसका स्टैंडर्ड बन गया। लेकिन ये पाँच लाख के फिगर के पीछे कोई क्वांटिटी मल्टीप्लाइड नहीं हुई है, वो सिर्फ एक फिगर है जो चॉइस है मैनेजमेंट की, दैट इज डिस्क्रिशनरी। और चॉइस का मतलब ही तो डिस्क्रिशन होता है, अपनी इच्छा से डिस्क्रिशन। डिस्क्रिशन मतलब अपनी खुद की चॉइस से तुमने वो जो है एक फिगर सेट किया है। तो ये हो गया हमारा standard versus discretionary cost centre. ओ हो हो हो, पता नहीं भाई ये तो सातवीं आठवीं बार आगे लग रहा है मेरे को। ओ हो हो हो, तो कॉस्ट कंट्रोल कॉस्ट रिडक्शन, चलिए एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। कॉस्ट कंट्रोल में हमारा मेन एम रहता है कि इस्टेब्लिश स्टैंडर्ड के अंदर हमारी कॉस्ट आ जाए। कॉस्ट कंट्रोल में हम लोग चाहते हैं कि लोवेस्ट कॉस्ट आ जाए under the existing conditions. Cost control में हमारा एम्फेसिस होता है कि भाई ये पहले इतना खराब था, देखो अभी हमने अच्छा कर दिया।
कॉस्ट कंट्रोल एक प्रिवेंटिव फंक्शन है और कॉस्ट कंट्रोल खत्म हो जाता है जब टारगेट अचीव हो जाते हैं। लेकिन वही अगर हम बात करें कॉस्ट रिडक्शन की, तो वो तो अलग ही अप्रोच है भाई मैनेजमेंट की। वहां पर तो हमारा एंडेवर, एंडेवर मतलब हम और एफर्ट्स करते रहते हैं टू इम्प्रोवाइज इट कंटिन्यूअसली। ये कॉस्ट रिडक्शन है। कॉस्ट रिडक्शन में कोई भी कंडीशन को परमानेंट नहीं माना जाता। ऐसा नहीं बोल सकते तुम कि यही लोवेस्ट पॉसिबल है, भाई कुछ भी चीज लोवेस्ट नहीं है, और नीचे जाया जा सकता है। It is on present and future, और अच्छा करने का फ्यूचर में सोचते रहते हो। इट्स अ करेक्टिव फंक्शन, ऐसा हुआ और अच्छा करो, और सुधारो, और सुधार करो, और सुधार करो, और इसका कोई विजिबल एंड नहीं है, बस चलते जाओ चलते जाओ। Life goes on and on and on and on and on on and on and on. तो ये है हमारा कॉस्ट रिडक्शन। ठीक है सर। अब जो क्वेश्चन नंबर सिक्स ए है हमारा अक्टूबर की एमटीपी का, एमटीपी 2020 अक्टूबर का, ये अच्छा सवाल है और ये सवाल हम पढ़ चुके हैं। अगर आप लोगों ने स्टैंडर्ड costing चैप्टर पढ़ा होगा तो स्टैंडर्ड costing चैप्टर में ये चार स्टेप हम सबसे पहले पढ़ते हैं। सर अगर हमें कॉस्ट को कंट्रोल करना है तो क्या स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं? That is the question. To control over the cost, what are the steps to be followed? To control the cost, what are the steps to be followed? Correct है। To control the cost, what are the steps to be followed? ठीक है सर, चार बेसिक स्टेप हैं। सबसे पहला स्टैंडर्ड सेट करना, determination of pre determined standard. ठीक है सर, तो कोई भी स्टैंडर्ड कॉस्ट या परफॉर्मेंस टारगेट कोई भी कॉस्ट ऑब्जेक्ट या कॉस्ट सेंटर के लिए सेट किए जाते हैं। अब मुझे बताओ ये सेट कब किया जाता है? क्या ये वाली चीज तुम सेट करोगे प्रोडक्शन होने के बाद? नहीं sir, before initiation, before initiation of production ये चीज तुम्हारी सेट की जाती है, इसीलिए तो उसको स्टैंडर्ड बोल रहे हैं भाई। हम भी जब स्टैंडर्ड कॉस्ट निकालते थे तो शुरू होने के पहले निकालते थे ना ब्रो। ठीक है सर, नो प्रॉब्लम। तो सबसे पहला काम होता है कि कॉस्ट ऑब्जेक्ट या कॉस्ट सेंटर के लिए सेट किया जाए कोई भी स्टैंडर्ड फिगर। अगला है मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस। उसके बाद हमारा प्रोडक्शन का काम होगा, फिर पीरियड खत्म हो जाएगा। जैसे ही पीरियड खत्म होगा तो उसी कॉस्ट ऑब्जेक्ट या कॉस्ट सेंटर की हमको एक्चुअल डेटा निकालनी है। अब गड़बड़ क्या कर देते हैं लोग, आपने कोई क्लासिफिकेशन बनाया, उस हिसाब से स्टैंडर्ड निकाला, तो भाई एक्चुअल भी उसी कैटेगरी से निकालो, तभी तो एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन कर पाओगे। तुमने मान लो डिपार्टमेंट वाइज स्टैंडर्ड सेट किए और एक्चुअल निकालते समय कंपनी एज अ होल निकाल दिया, तुमको पता ही नहीं है डिपार्टमेंट वाइज, तो कैसे चलेगा? तो पढ़ो ये वाली लाइन, एक्चुअल कॉस्ट और the result of the cost object is measured, performance should be measured in the same manner in which the targets are set. Very important. Performance मतलब एक्चुअल डेटा भी उसी फॉर्मेट में होना चाहिए जिस फॉर्मेट में स्टैंडर्ड सेट किया, तभी तो कंपेयर कर पाएगा ब्रो। ठीक है सर।
अगर आपने टारगेट ऑपरेशन वाइज करे थे तो ऑपरेशन वाइज एक्चुअल कॉस्ट निकालो, लाइक दैट। नाउ अगला आता है सर तुम्हारा comparison of actual performance with set standard और टारगेट। यही तो हमारा चैप्टर है स्टैंडर्ड Costing, जहां पर हम एक्चुअल डेटा को स्टैंडर्ड डेटा के साथ कंपेयर करते हैं और फिर जो भी डेविएशन या वेरिएंस आते हैं उसको नोट किया जाता है और अप्रोप्रिएट पर्सन को रिपोर्ट किया जाता है, जो भी मैनेजमेंट में जिसको करना चाहिए रिपोर्टिंग कि भाई ये चीज़ खराब हो गई, ये चीज़ अच्छी हो गई, उसकी एक रिपोर्ट बनती है। और फिर होता है analysis of variation and action. मतलब अभी वेरिएंस आया तो वेरिएंस को निकाल के बस ऐसे ही चुप थोड़े बैठे रहेंगे, कुछ तो रीज़न है ना तुमने ये वेरिएंस को एनालाइज किया है। एनालाइज करके जो तुमको इन्फ्रेंसेस कंक्लूजन्स मिले हैं ना, उस पर अब तुम ये सोचो कि अगली बार इसको कैसे सुधारा जा सकता है। Getting the point? So variance in results are further analysed to know the reasons for the variance, कि कितना कैलेंडर की वजह से हुआ, कितना कैपेसिटी की वजह से हुआ, ठीक है। और फिर अप्रोप्रिएट एक्शन लेना चाहिए कि अब ऐसा क्या हम लोग ध्यान रखें, ऐसा क्या एक्शन लें कि अगली बार से ये वेरिएशन, ये वेरिएंस हमारा ना आए, ठीक है सर। तो ये चार स्टेप आपको ध्यान रखने हैं। आ, क्या चार स्टेप है जल्दी से याद करते हैं सर। सबसे पहले स्टैंडर्ड को सेट करना। स्टैंडर्ड को सेट करते समय ये ध्यान रखिए कि कॉस्ट सेंटर या कॉस्ट ऑब्जेक्ट का जो सेट कर रहे हो आप स्टैंडर्ड, वो प्रोडक्शन से पहले होना चाहिए। दूसरी बात, एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करना। एक्चुअल परफॉर्मेंस को उसी तरीके से मैनर, उसी मैनर में परफॉर्मेंस मेजर करना चाहिए जिस मैनर में स्टैंडर्ड सेट किया है। जब ये कर लोगे तभी तो दोनों का कंपैरिजन करोगे, कंपैरिजन करोगे वेरिएंस मिलेगा और वेरिएंस को फर्दर एनालाइज करेंगे। जब उसका एनालिसिस देखते हैं तो एनालिसिस करके उसका एक्शन भी लेना है, that is the fourth step, ठीक है सर, डन। हो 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 सर, ये वाला भी करवा दिया था आपने, essential features of good cost accounting system, सबसे इंपॉर्टेंट सर, इंफॉर्मेशन दे सके ऐसा होना चाहिए, है ना, ऐसा नहीं कि रायता फैल गया। अच्छा कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम लगाए थे, इंफॉर्मेशन अच्छी मिल जाए, पता चला इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल रही कि कोई काम ही नहीं आ रहा है। सिंपल होना चाहिए, बहुत कॉम्प्लिकेट मत करो। डेटा जो सप्लाई हो रहा है वो एक्यूरेट ऑथेंटिक होना चाहिए। यूनिफॉर्मिटी, कंसिस्टेंसी, ऐसा नहीं कि पिछले महीने कोई अलग तरीके से निकल रहा है डेटा, इस महीने कोई अलग तरीके से निकल रहा है, यूनिफॉर्म होना चाहिए। इंटीग्रेटेड और इंक्लूसिव, जो दूसरे सिस्टम्स ऑफ अकाउंटिंग है उनके साथ इंटीग्रेट होकर चले, like taxation, statistics, accounting, operational research. Flexible और एडेप्टिव होना चाहिए। भाई आजकल मॉडर्न बिजनेस वर्ल्ड में चीज़ें बहुत तेजी से चेंज होती हैं और चीज़ें चेंज होती हैं तो उसके साथ साथ हमारा सिस्टम भी एडेप्टिव होना चाहिए। और at the end of everything, जब तक मैनेजमेंट को तुम्हारे सिस्टम पे ट्रस्ट नहीं आएगा तब तक उस सिस्टम को अप्लाई करने का कोई मीनिंग ही नहीं निकलता। तो ट्रस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए सर, ओ हो हो हो, बोर हो गया सर अब तो गाना गा के भी। कंट्रोलेबल और अनकंट्रोलेबल कॉस्ट कितनी बार तो पढ़ चुके हैं सर ये वाला, फिर से वही आ गया। Impact of information technology in cost accounting, information technology का कॉस्ट अकाउंटिंग में क्या इंपैक्ट है सर? बहुत सिंपल इंपैक्ट है, कुछ भी नहीं है।
क्या है सर? बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं। अब ईआरपी के आने से, इंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग सॉफ्टवेयर जैसे कि सैप, उसके आने से अलग अलग फंक्शन जो होते हैं बिजनेस के वो इंटीग्रेट एक ही सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं। तो क्या तुम्हें मल्टीपल बार बार चीज़ें नहीं करनी पड़ती, एक सिंगल एंट्री करो, सभी जगह इफेक्ट चला जाएगा। जो तुम बहुत सारे मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स बनाते थे, bill of material, material requisition note, वो सभी चीज़ अब पेपरलेस हो जाएंगी तुम्हारी, तो पेपरलेस एनवायरनमेंट हो जाता है। उसके बाद फिर इंटरनेट की मदद से जो इन्फॉर्मेशन में गैप आता था ना, वो नहीं आता। जैसे ही तुम्हारा मान लो रीऑर्डर लेवल पहुंचा ना, ऑटोमेटिक मेल जनरेट होकर तुम्हारे वेंडर को चला जाएगा कि भैया हमारा गुड्स खत्म हो गया है, जल्दी से भिजवा दो। तो एक जो टाइम, प्रोसेसिंग टाइम होता था वो कम हो जाता है। उसके बाद फिर कॉस्ट इन्फॉर्मेशन ज़्यादा एक्यूरेट निकल सकती है, तुम जैसा चाहो वैसा क्लासिफिकेशन कर सकते हो। क्लासिफिकेशन के लिए तुम्हें बाद में नहीं बैठना पड़ेगा, तुम सैप के अंदर, तुम्हारे ईआरपी के अंदर ऐसे सिस्टम लगा दोगे कि एंट्री करते साथ ही उसमें कोडिंग सिस्टम होता है, तो कोड्स के हिसाब से अपने आप वो कॉस्ट सेंटर पकड़ लेगा। उसके बाद फिर यूनिफॉर्मिटी हो जाती है बजट स्टैंडर्ड में, क्योंकि कंप्यूटराइज्ड है तो सारी चीज़ें एक जैसी बन के निकलेंगी ना। मैनुअल होता है तो पर्सन चेंज हो जाता है, तो चीज़ों में थोड़ा सा वेरिएशन आ जाता है। फिर variance report real time basis पे बनने लगेंगी, ऐसा नहीं कि बाद में रुको, रियल टाइम पे तुम्हारा वेरिएंस तुम्हारे सामने आ जाएगा। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं। कॉस्ट कंट्रोल, कॉस्ट रिडक्शन अभी तो पढ़ लिया, आज ही पढ़ लिया सर। डायरेक्ट एक्सपेंसेस क्या होते हैं आपको याद है? कॉस्ट शीट पढ़ रहे थे हम लोग, तो डायरेक्ट एक्सपेंसेस के कुछ एग्जाम्पल मैंने याद करने को बोले थे, वही चीज़ है सर। तो कोई भी ऐसी कॉस्ट जो मटेरियल भी नहीं है और एम्प्लॉय भी नहीं है, लेकिन फिर भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है, पूरी तरह ट्रेसेबल है, इकोनॉमिकल फीजिबल मैनर में किसी भी कॉस्ट ऑब्जेक्ट के लिए, मतलब वो डायरेक्ट खर्चा हो गया। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो ट्रेस हो रही हो इकोनॉमिकली और कॉस्ट ऑब्जेक्ट में पता है कितने रुपए की लग रही है, लेकिन वो मटेरियल और लेबर नहीं है, तो डायरेक्ट एक्सपेंस में जाएगी। For example royalty, higher charges for specific equipment, cost of specific design, specific drawing, specific software. ये स्पेसिफिक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है भाई डायरेक्ट वाली चीज़ को बताने के लिए। और उसके बाद आता है सर तुम्हारे पास लिमिटेशन, ये भी हमने कल पढ़ा था, एक बार रिपीट कर लेते हैं इसको भी। Limitation of cost and management accounting क्या है sir? Sir cost and management accounting एक एडिशनल बर्डन है ना, काम ज़्यादा है, लोगों तुम्हें एफर्ट भी लगेंगे, वर्क करवाना पड़ेगा लोगों से, और ज़्यादा लोगों से वर्क करवाओगे मतलब पैसा भी लगेगा, एडिशनल वर्क मतलब एडिशनल मनी, एक्सपेंसिव। फिर बात आती है रिक्वायरमेंट ऑफ रिकन्सिलेशन की, कि भाई रिकन्सिलेशन करना जो है वो यहाँ पर एक एडिशनल बर्डन आ चुका है, तो वो भी यहाँ पर ऐड हो जाता है। डुप्लीकेशन ऑफ वर्क की बात करूँ सर, अगर तुमने नॉन इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग सिस्टम बनाया तो वही सेम चीज़ तुम्हें दो दो बार बनानी पड़ती है। इनएफिशिएंसी, क्योंकि देखो यार ऐसा नहीं है कि तुमने costing सिस्टम लगा दिया तो अपने आप कॉस्ट कंट्रोल हो गई। Costing सिस्टम लगाने के बाद उसका प्रॉपर एग्जीक्यूशन भी होना चाहिए। कई लोग ये सोचते हैं कि costing सिस्टम मतलब कॉस्ट कंट्रोल, कॉस्ट कंट्रोल इतना आसान थोड़ी भाई, वरना तो कोई भी सॉफ्टवेयर आके लगा देता।
तो इनएफिशिएंसी के भी बहुत सारे चांसेस रहते हैं। This is a new question, amazing question, और आप सभी लोग इसके बारे में जानते हो। क्या आप लोगों को याद है जब हम लोग पढ़ रहे थे बजट Costing और उसमें हम लोग पढ़ रहे थे फ्लेक्सिबल बजट, तो फ्लेक्सिबल बजट के अंदर सर कभी-कभी कुछ ऐसे खर्चे होते थे जिसमें ना हमको ये समझ में नहीं आता था कि ये प्योरली वेरिएबल भी नहीं है, प्योरली फिक्स भी नहीं है, तो हम कैसे निकालेंगे। तो ऐसे केस में क्वेश्चन में हमारे पास दो से ज़्यादा एक्टिविटी लेवल होते थे, दो या दो से ज़्यादा, तो फिर हम क्या करते थे, incremental cost divided by incremental unit से वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकालते थे, फिर किसी एक लेवल की वेरिएबल कॉस्ट निकाल के बैलेंसिंग फिगर में फिक्स कॉस्ट निकालते थे। ये जो पूरा काम हम करते थे ना फ्लेक्सिबल बजट वाले टॉपिक के अंदर कि दो लेवल पर हमको कॉस्ट दी हुई है, उसमें से वेरिएबल अलग करना और फिक्स को अलग करना, इस पूरे काम को कहा जाता है sir level of activity method of segregating semi variable cost into fixed and variable. नाम से ही समझ में आ रहा है कि level of activity method, level of activity मतलब वही volume, level of activity method जो कि हेल्प करती है सेग्रीगेट करने में सेमी वेरिएबल कॉस्ट को फिक्स और वेरिएबल अलग अलग करने में। तो उस चीज को आपको डिस्कस करना है विद एग्जाम्पल। तो ये लो सर, अंडर दिस मेथड क्या लिखा हुआ है देख लेते हैं सर। वेरिएबल ओवरहेड में be determined comparing two level of output with the amount of expense at those level. Since the fixed element does not change, तो वेरिएबल एलिमेंट का हम फॉर्मूला बना सकते हैं change in the amount of expense, change in the quantity of output. इससे हमको मिल जाएगा variable cost, variable element. For example जनवरी में इतनी यूनिट, फरवरी में इतनी यूनिट, जनवरी में इतना खर्चा, फरवरी में इतना खर्चा, तो 40 एक्स्ट्रा यूनिट्स में 40 रुपीज एक्स्ट्रा लग गए, मतलब 1 रुपी पर यूनिट हमारा वेरिएबल कॉस्ट है। अब देखो जनवरी में हमारी टोटल वेरिएबल कॉस्ट कहला जाएगी 100 इंटू वन हंड्रेड रुपीज, लेकिन टोटल कॉस्ट तो 260 है, तो बचा हुआ 160 हमारा फिक्स कॉस्ट हो जाएगा। सिमिलरली फरवरी में तुम्हारा 140 जो है 140 इंटू वन वेरिएबल हो जाएगा और 160 तुम्हारा फिक्स हो जाएगा। यही तो हमने यूज किया था sir, there is nothing new in this, ठीक है, वी ऑलरेडी नो। बस ये क्वेश्चन का फॉर्मेट में आ जाएगा, that was new for us कि इसे ऐसा क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जा सकता है। तो आपने अब क्या इसका सॉल्यूशन देख लिया ना, तो आपको एक, एक वो आ गया कॉन्फिडेंस कि हाँ भाई अगर ऐसा सवाल पूछ लेगा तो मैं लिख भी सकता हूँ इसको, ठीक है, done. On the basis of variability cost को कैसे क्लासीफाई करते हो, अभी तो पढ़ा था फिक्स्ड वेरिएबल और सेमी वेरिएबल। ये अच्छा सवाल है। Discuss the four different methods of costing along with their applicability to the concerned industry. कोई भी चार उन्होंने अपने चॉइस के दे दिया आपको, तो इन्होंने यहाँ पर चार हमको बताए हैं। पहला जॉब Costing, चलो जॉब Costing को पढ़ते हैं। क्या होता है जॉब Costing के अंदर सर? हर एक जॉब के लिए सेपरेट कॉस्ट निकाली जाती है, ठीक है। इसको लिखोगे कैसे sir? The objective under this method of costing is to ascertain the cost of each job order. यहाँ ऑब्जेक्टिव होता है कि हर एक ऑर्डर की सेपरेट कॉस्ट निकाली जाए। A job card is prepared, job card का मेंशनिंग हो जाना चाहिए कि जॉब कार्ड जैसा बनाया जाता है, उसमें फिर सारी कॉस्ट इकट्ठी की जाती है कि इस वाली जॉब में कितना कितना मटेरियल अप्लाई हुआ है, कितना कितना वर्कर ने कितने घंटे काम किया है। The cost of job is determined by adding all the cost.
सॉरी, पेपर में आने वाला भाई ये वाला सवाल। और फिर लास्ट में तुमने एग्जाम्पल दे दिया कि कौन सी इंडस्ट्रीज में ये आता है, printing press, foundry, general engineering workshop, advertising etcetera. ठीक है sir, done. Second point, <clears throat> batch costing. Batch costing क्या होता है sir? This system of costing is used where small components or part of the same kind are required to be manufactured in the large quantities. यहां पर भी हम लोग क्या करने वाले हैं कि एक साथ एक लार्ज क्वांटिटी बनाते हैं और उसकी सेपरेट कॉस्ट निकालते हैं। लेकिन जॉब में और बैच में थोड़ा सा अंतर है। जॉब में ऐसा नहीं होता कि एक जैसी पाँच पाँच हज़ार यूनिट प्रोड्यूस कर रहा हूँ। जॉब में कस्टमर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से चीज़ बनाई जाती है। बैच में तो तुम्हारे कन्वीनियंस के हिसाब से तुम सेट ऑफ यूनिट्स को एक बैच बना देते हो। That's the difference between job and batch. लेकिन हाँ, तरीका वही है कि यहाँ पर भी उस बैच में लगने वाले सारे मटेरियल को इकट्ठा किया जाएगा, उस बैच में लगने वाले सारे लेबर को इकट्ठा किया जाएगा, फिर बैच की टोटल कॉस्ट निकाल के divided by number of units करके कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी। ठीक है, तो पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। This system of costing is used where small components or part of the same kind are manufactured. तो जहाँ पर कोई छोटी-छोटी चीज़ें बन रही, जैसे दवाइयाँ, जैसे नट्स एंड बोल्ट्स बनते हैं, स्क्रू ड्राइवर्स, स्क्रूज, ये सारी चीज़ें क्या ऐसे एक एक थोड़ी बनेंगी। पेन हो गए, पेन, कैलकुलेटर भी बैच में ही बनते होंगे मेरे हिसाब से। So batch of similar product is treated as a job and cost of such a job is ascertained like the first one. तो तरीका बिल्कुल ऊपर जैसा है, बस नेचर में थोड़ा अंतर है। ऊपर वाले में नेचर ये था कि कस्टमर के हिसाब से चेंज हो रहा था, यहाँ पर हमें हमारे लिए ऐसा करना है। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट costing क्या होती है सर? बड़े जॉब को कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं, याद है ना, बड़े जॉब को। So it's a, if a job is very big and it taking a long time for the completion, तो हम कॉन्ट्रैक्ट costing यूज करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, हर एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक सेपरेट अकाउंट बनाया जाता है। और example sir, construction of bridges, road, building etcetera. फिर आता है ऑपरेटिंग costing. ऑपरेटिंग मतलब सर्विस बेटा, कंफ्यूज मत होना, ऑपरेटिंग मतलब service. This costing is used in service rendering undertakings like transport, supply of water, telephone services, hospital, nursing homes etcetera. ठीक है, तो ये आप अपने मन से चार लिख सकते हो कोई भी। फिर से आ गया cost control and cost reduction. भाई ये तो कितनी बार आता है यार, कितनी बार आता है, पेपर में भी आता है, एमटीपी में भी आता है, आरटीपी में भी आता है, बार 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 पूछा जाता है। चलो ये एक नया सवाल है आप लोगों के लिए। <clears throat> क्या बोल रहा है इसमें? Discuss the prerequisite. Prerequisite का मतलब पहले जान लेने वाली चीजें, प्रायर कंडीशंस। मतलब अगर तू चाहता है कि तेरे को एक कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है, तो कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने से पहले पहले तू ये देख ले कि तेरी ऑर्गेनाइजेशन में ये ये चीज़ें हैं कि नहीं है। That is pre requisite. कि शुरू करने से पहले क्या चीज़ें हमको पता होनी चाहिए, शुरू करने से पहले क्या क्या चीज़ें हमको पता होनी चाहिए। पढ़ लेते हैं sir.
Before setting up a system of cost accounting under the mention factor should be studied objective. Objective मतलब तुम जो costing सिस्टम लगा रहे हो तुम्हारे यहाँ, तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में, क्यों लगा रहे हो। कुछ लोगों का रीज़न होता है कॉस्ट कंट्रोल करने के लिए, कुछ लोगों को कंट्रोलिंग से प्रॉब्लम नहीं है, कुछ लोग इसलिए कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम लगाते हैं ताकि एक्यूरेट कॉस्ट आए और एक्यूरेटली वो प्राइसिंग कर सके। तो आपको ये भी जानना है कि आपका जो मेन ऑब्जेक्टिव है कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम लगाने का वो क्या है। Is it for fixing the prices और is it for the cost control और is it for the both? It can be both also. ठीक है, फिर आता है सेकंड पॉइंट तुम्हारा नेचर ऑफ बिजनेस। क्या होता है, ऐसा नहीं होता कि मेरे बाजू वाले ने जो सिस्टम लगा लिया मैं भी वही लगा लूँ। बाजू वाले का बिजनेस अलग है, मेरा अलग है, उसका साइज ऑफ बिजनेस अलग है, नेचर ऑफ बिजनेस अलग है, मेरा साइज और नेचर अलग है, तो अकॉर्डिंगली मुझे डिसीजन लेने पड़ते हैं। देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। तो इंडस्ट्री जो आपकी है वो बहुत मैटर करती है। Every business has its own peculiarities and objectives. Her business के अपने खुद के चैलेंजेस होते हैं, अपनी खुद के कुछ फीचर्स होते हैं, अपने खुद के कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। तो उसके हिसाब से सेट करते हुए उनकी कॉस्ट इन्फॉर्मेशन रिक्वायरमेंट भी अलग-अलग होती है कि कौन से बिजनेस को कौन सी कॉस्ट की इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो जैसे कि ऑयल रिफाइनरी जो है वो process wise cost accounting system बनाता है, तो उसको प्रोसेस वाइज कॉस्ट चाहिए, ऐसा सिस्टम में इंप्लीमेंट होना चाहिए। तो वो सिस्टम लगाने से पहले आपको बताना पड़ेगा बंदे को कि भाई हमारे यहाँ प्रोसेस चलता है, समझ रहे हो। अगला ऑर्गेनाइजेशनल हायरार्की। ऑर्गेनाइजेशनल हायरार्की का मतलब क्या तुम्हारा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बना हुआ है कि कौन मैनेजमेंट है, कौन मिडिल मैनेजमेंट है, कौन तुम्हारा ऑपरेशनल लेवल ऑफ स्टाफ है, ये सारी चीज़ें भी तुमको देखनी है। तो costing system should fulfil the information requirement of different levels of management. देखो क्या होता है ना, एक एकदम टॉप लेवल मैनेजमेंट होता है जो कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी एटसेट्रा देखते हैं। फिर दूसरे तुम्हारे होते हैं स्ट्रेटेजिक लेवल मैनेजमेंट, जो फिर एक एक फंक्शन देखते हैं कि मार्केटिंग कैसे होनी चाहिए, प्रोडक्शन कैसा होना चाहिए। और फिर उनके भी नीचे आते हैं ऑपरेशनल लेवल मैनेजमेंट, जो ये देखते हैं कि भाई कितने में बनना चाहिए, कितने का क्या आना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट आना चाहिए, ये सब मतलब छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखते हैं। तो तीनों लेयर जो है हमारी मैनेजमेंट की, ऑल द थ्री लेयर्स, तीनों का पर्पस सॉल्व होना चाहिए। टॉप मैनेजमेंट, उसके बाद स्ट्रेटेजिक लेवल मैनेजमेंट और ऑपरेशनल लेवल मैनेजमेंट, सबकी जो रिक्वायरमेंट्स है वो पूरी होनी चाहिए। तो टॉप मैनेजमेंट को स्ट्रेटजी से मतलब है, ये मार्केटिंग प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन में फोकस करते हैं, और ऑपरेशनल लेवल मैनेजमेंट जो है उनको ये पता होना चाहिए कि स्टैंडर्ड क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, आइडल टाइम कितना होना चाहिए, ये सारी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें। नाउ नोइंग द प्रोडक्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कौन सी चीज़ में डील करते हो, आपका प्रोडक्ट क्या है, क्या आप सर्विस डिलीवर करते हो या फिर मैन्युफैक्चर्ड गुड्स डिलीवर करते हो, ये छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो जैसे कि क्या लिखा हुआ है, nature of product determine the type of costing. जैसे कि the project product which has by product requires costing system. अच्छा, किसी डेयरी में अकाउंटिंग हो रही है, डेयरी में, तो वहाँ पर बाय प्रोडक्ट भी निकलता है, तो बाय प्रोडक्ट की अकाउंटिंग कैसे होती है कि उसका एनआरवी माइनस हो जाता है। तो आपके कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम में वो वाली फीचर होने चाहिए कि वो बाय प्रोडक्ट को भी ट्रीट कर सके। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है ये बताने के लिए कि प्रोडक्ट के हिसाब से भी आपको costing सिस्टम लगाना चाहिए। इन केस ऑफ पेरिशेबल और short life, marginal costing method is required. क्या होता है जब तुम्हारा गुड्स ना पेरिशेबल नेचर का होता है ना, तो तुम क्या बोलते हो कि भाई मेरे को अगर वेरिएबल कॉस्ट में मिल रही है बेच दो। क्यों? क्योंकि अगर हमने जल्दी नहीं बेचा ना, अगर हमने जल्दी नहीं बेचा ना तो ख़राब हो जाएगा। तो देखा आपने कहाँ मार्जिनल लग गया, जहाँ पर थोड़ा सा पेरिशेबल या कम चलने वाला गुड्स रखा हुआ था, तो उसको मिनिमम प्राइस में भी सोल्ड कर दोगे। अदरवाइज तुम प्रॉपर एब्जॉर्प्शन वाली प्रोसीजर से आओगे तो तुम कभी उसे बेच ही नहीं पाओगे, रखा रखा एक्सपायर हो जाएगा। तो कुछ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं। Now knowing the production process, production की प्रोसेस कैसी है ये भी बहुत मैटर करता है before we start installing cost accounting system. A good cost accounting system can never be established without the complete knowledge of process. Cost apportionment can be done on the most appropriate and scientific basis. जब हम अब चीज़ों को अलोकेट या अपॉर्शन करते थे तो एक मेथड होती थी टेक्निकल एस्टिमेट। तो साइंटिफिक मेथड तो जिसको प्रोसेस पता होगी वही उस चीज़ को निकाल पाएगा, ठीक है। तो थोड़ा बेसिक टेक्निकल नॉलेज भी होना चाहिए कि हमारा काम कैसे चल रहा है। हम ये नहीं बोल रहे कि प्रॉपर टेक्निकल नॉलेज हो, लेकिन थोड़ा बहुत होना चाहिए, ठीक है दोस्त। वैसा इंफॉर्मेशन सिंक्रोनाइजेशन, सिंक्रोनाइजेशन मतलब साथ मिलकर काम करना। तो establishment of a department और a system require substantial amount of resources. While drafting a cost system, information needs of various other department should be taken into account. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने कुछ कुछ डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट को देख लिया, बाकियों को भूल गए। इस तरीके से सिस्टम इंस्टॉल करो कि सभी लोगों के साथ वो मिलजुल कर काम कर सके, इंफॉर्मेशन जो उसमें निकल कर आ रही है ना वो सभी के नीड, नीड में आ सके। That is information synchronisation. समझ रहे हो बात को? जैसे क्या होता है, कभी-कभी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जब हम लोग वर्किंग कैपिटल लोन लेते हैं ना बैंक से, तो बैंक क्या बोलता है कि आपको वीकली या मंथली हम लोगों को अपना स्टॉक स्टेटमेंट भेजना है, क्योंकि स्टॉक ही उनकी सिक्योरिटी होती है, उस बेसिस पर लोन दिया जाता है। तो क्या अब हमारी जो स्टॉक की रिपोर्ट निकल रही है ना वो ऐसी होनी चाहिए कि उस रिपोर्ट को हम बैंक को भी भेज सकें, या सिस्टम में ऐसा ऑप्शन होना चाहिए कि बैंक को जो स्टॉक रिपोर्ट भेजनी वो कैसी निकल कर आए, क्योंकि कुछ कुछ डेटा हम बैंक को नहीं दिखाना चाहते, कॉन्फिडेंशियल है, और कुछ दिखाना चाहते हैं। तो ऐसा समझ रहे हो ना, वेरियस वेरियस नीड्स के लिए वेरियस वेरियस इंफॉर्मेशन को अलग-अलग तरीके से प्रेजेंट किया जाता है। तो सिस्टम में वो फीचर होना चाहिए कि वो डिफरेंट नीड्स को समझ के फिर बनाया गया हो। ऐसे तो नौ पॉइंट्स हैं, आपको सिर्फ पाँच पॉइंट्स लिखने हैं। Method of maintenance of cost record कि आप इंटीग्रेटेड यूज़ कर रहे हो, नॉन इंटीग्रेटेड यूज़ कर रहे हो। दूसरी बात, अगर आपके ऊपर कुछ स्टैट्यूटरी कंप्लाइंसेज हैं, वैसे तो नहीं होते costing में ज़्यादा, लेकिन अगर कुछ है तो उस चीज़ को भी ध्यान में रखो। और at the end of the everything <clears throat> आपके costing सिस्टम में से जो भी इंफॉर्मेशन जनरेट होगी वो कंप्लीट होनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए, टाइम से आनी चाहिए और रेलेवेंट होनी चाहिए। अगर ये चीज़ फॉलो हो रही है तो सिस्टम अच्छा है, वरना नहीं है। कंप्लीट मतलब अधूरा रिपोर्ट नहीं होना चाहिए, एक्यूरेट मतलब कहीं गलत जगह से डेटा ना उठा लिया हो, टाइमलीनेस मतलब जब डिसीजन लेना था उसके पहले डेटा मिलना चाहिए, तो नहीं तो मैनेजमेंट बोलेगा अरे छः महीने बाद डेटा दे रहे हैं लेकिन एक्यूरेट डेटा देंगे। भाई मैं तो बहुत एक्यूरेट डेटा बनाता हूँ लेकिन मेरे को छः महीना लगता है, अरे मेरे को एक हफ्ते में चाहिए, छः महीने में देगा तो क्या मतलब निकलेगा, पर्पस ही सॉल्व नहीं होगा। और रेलेवेंट होना चाहिए, एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं चाहिए हमको, जो डिसीजन में हमको हेल्प करेंगी वो चीज़ें हमको चाहिए, ठीक है ना। क्या बात कर रहे हो सर, डन? हाँ जी डन, मैंने बोला था ना it will not take more than forty, तो थर्टी फाइव मिनट्स में we are done with our chapter number one. तो इसके साथ I can proudly say here that कि सर हमारा जो सबसे बड़ा चैप्टर है, the biggest chapter of theory, that is chapter number one, उस चैप्टर नंबर वन में हम लोगों ने क्या क्या कंप्लीट कर लिया है, all the P Y Qs, all the R T Ps and all the M T Ps question of chapter number one from May 2018 till date. अभी तक जो भी लेटेस्ट है सब कवर हो गया आपका, ठीक है दोस्त। तो अब चैप्टर नंबर वन आपका मान लो पूरा हो गया, क्योंकि ये एक बेचारा ऐसा चैप्टर था ना जो बोलता था कि मुझे भी इज्जत चाहिए, जब तुम लोग रेगुलर क्लास भी करते हो तो मुझे तो भूल ही जाते हो, मेरे को तो गिनते ही नहीं हो, तो लो भाई तेरे लिए मैंने चार लेक्चर दे दिए पैंतालीस पैंतालीस मिनट के, इतना काफ़ी है, ठीक है। चैप्टर वन खुश चलेगा, ओके। तो अब क्या कल से ना मिक्स ऑफ चैप्टर्स क्वेश्चन रहेंगे, क्यों? क्योंकि बाकी चैप्टर्स में इतने सारे क्वेश्चन नहीं रहते जितने वन में रहते हैं, ठीक है। तो कल से हो सकता है कि एक दिन में हम एक एक चैप्टर कर लें, या फिर किसी दिन तीन तीन चैप्टर भी हो जाएंगे, लाइक दिस। तो चार लेक्चर हो गए हैं, दस लेक्चर का टारगेट रखा है, छः लेक्चर में रिमेनिंग क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। और अब तो आपका फ्लो भी बन गया है बढ़िया तरीके से, ठीक है दोस्त। चलिए super super super, all good. तो गाइज आई होप आपको ये session यूजफुल लगा होगा। इस session को मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए एंड बाहुबली टीम इसी तरह आपके लिए मोस्ट अमेजिंग कंटेंट प्रोवाइड करती है free of cost on YouTube और आखिरी तक आपको सपोर्ट देती है, रेगुलर क्लास से लेके एग्जाम के दिन जो मैराथन होता है वहाँ तक, और एग्जाम में जाने से जस्ट पहले गाइडेंस तक, है ना। तो बस जुड़े रहिए एंड आपकी नैया आराम से पार हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अगर आप लोग रेगुलर लेक्चर्स देखना चाहते हैं ca intermediate के, जैसे मेरा ca intermediate का मई ट्वेंटी थ्री का पूरा कंप्लीट बैच हो गया है अनअकैडमी प्लस पर। तो रिवीजन बैचेस तो यूट्यूब पे आते हैं, लेकिन रेगुलर शुरू से किसी को पढ़ना है ना, तो you should go to Unacademy plus, take it subscription. बहुत कम दाम में Subscription है और बहुत अच्छी फैसिलिटी है, और वहाँ पे आप पूरा मेरा सिलेबस देख सकते हो, पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हो। तो बैच कंप्लीट हो चुका है मई ट्वेंटी थ्री का, आप जाके रिकॉर्डेड देखिए, आपको फील भी नहीं होगा रिकॉर्डेड। मेरे पास कई बच्चों के मैसेज आते हैं कि सर हमने बाद में चालू चालू किया था लेकिन लगा नहीं कभी कि रिकॉर्डेड है, क्योंकि लाइव को ही आप देख रहे होते हो ना, जो लाइव में रिकॉर्ड हुआ है, तो इंटरेक्शन तो चलता ही रहता है। जो आपको डाउट्स आएंगे वही बाकी कॉमन बच्चों को डाउट्स आते हैं, लाइक that. तो प्रोसेस बता देता हूँ how you can take subscription. Unacademy की वेबसाइट पर गए, Unacademy dot com, क्लिक किया गेट लर्निंग में और फिर देखो यहाँ पर आपको सी ए दिखेगा। सी ए में जाके आपको ca intermediate में क्लिक करना है। जैसे ही इंटरमीडिएट में जाओगे, ये देखो crack CA intermediate with Unacademy, view subscription plans, iconic plus lite, तीन तरीके के आपके यहाँ पर ऑप्शंस हैं। प्लस आइकॉनिक यहाँ पर आप चार्जेस देख सकते हो 42, 39 और 31,500। ये जो भी चार्जेस आपको दिख रहे हैं बोथ ग्रुप के बिफोर डिस्काउंट है। ये जो आपको हैव अ रेफरल कोड की जगह मिल रही है, वहाँ पर आप अपने फेवरेट एजुकेटर का कोड लगाइए। मेरा कोड है CAPRANAV, Pranav 10 is not my code, तो don't forget to use my code. अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद आई है तो show your love by using my code CAPRANAV। In short अगर आप 12 महीने का Subscription लेते हैं तो अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पचास रुपये में बोथ ग्रुप आपका हो जाएगा, जो कि पेन ड्राइव की कॉस्ट से काफ़ी कम है, ठीक है। और कॉम्बो भी आप लोग ले सकते हो अगर फाउंडेशन की भी आपको ज़रूरत है तो एट सच, ठीक है। चलिए, thank you so much everyone. If you are new to the channel, subscribe करना ना भूले, बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि अगले वीडियो से पहले आपको पता चल जाए। और कंटेंट अच्छा लगा हो लाइक की बटन दबा सकते हो, शेयर कर देना उन लोगों को आपको लगता है जिनको इसकी ज़रूरत है। See you all, bye bye, let's crack it.